नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे फिटिंग शॉप या मशीन शॉप में इस्तेमाल होने वाले measurement tool vernier caliper पर रीडिंग को किस प्रकार से लिया जाता है। जैसा कि अगर हम इस डायग्राम को देखें, ये vernier caliper है, इस पर ये बीम बना होता है जिसके ऊपर मेन स्केल होता है। मेन स्केल मिलीमीटर में है और इसका जो स्लाइडिंग स्केल होता है जिसे हम वर्नियर स्केल कहते हैं, उस पर डिवीज़न बनी होती है, जीरो से लेकर दस तक वो डिवीज़न बनी है। जो vernier caliper हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं उसका लीस्ट काउंट जीरो दशमलव एक मिलीमीटर है। तो यहाँ पर अगर हम देखें, एक्सटर्नल जा के बीच में एक ऑब्जेक्ट को रखा गया है, उसकी विड्थ कितनी है वो हमें बतानी है। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ रीडिंग को देखते हैं, हमें फाइनल रीडिंग जब vernier caliper की निकालेंगे उसके लिए दो रीडिंग चाहिए, क्योंकि जो फाइनल रीडिंग होती है वो first reading plus second reading होती है, क्योंकि इसमें दो स्केल हैं, एक रीडिंग मेन स्केल से आएगी और दूसरी रीडिंग वर्नियर स्केल से आएगी। तो सबसे पहले रीडिंग हम लेंगे मेन स्केल से। मेन स्केल से अगर हम जीरो से चलेंगे और उसके बाद देखेंगे जो vernier caliper, वर्नियर स्केल का जो जीरो डिवीज़न है उससे जो बिल्कुल लास्ट में जो डिवीज़न होगी वही हमारी मेन स्केल की रीडिंग होगी। तो यहाँ पर अगर हम मेन स्केल को देखते हैं तो जीरो से चलते हैं तो इस जीरो से पहले हमारी जो डिवीज़न है वो है इलेवन, दस के बाद ग्यारह, तो ग्यारह एम एम हमारा मेन स्केल पे पहला रीडिंग आया है। तो first reading from main scale eleven millimetre. उसके बाद हम सेकंड रीडिंग लेंगे वर्नियर स्केल से। अब वर्नियर स्केल से जो डिवीज़न हम ये रीडिंग हम लेंगे उसको हम लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई करेंगे और लीस्ट काउंट इस vernier caliper का है जीरो दशमलव एक मिलीमीटर। तो अब जो मेन स्केल की इलेवेंथ डिवीज़न हमने कंसीडर की थी उसके बाद हम वर्नियर स्केल पर देखेंगे कि जीरो के बाद इसकी कौन सी डिवीज़न है जो मेन स्केल की डिवीज़न के साथ मैच कर रही है या कंसाइड कर रही है। तो वो है यहाँ पर ये जो सेवन्थ डिवीज़न है वर्नियर स्केल की वो मेन स्केल की डिवीज़न के साथ बिल्कुल कंसाइड कर रही है। तो वर्नियर स्केल से हमने जो डिवीज़न ली है वो सेवन, उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे लीस्ट काउंट के साथ जो है जीरो दशमलव एक मिलीमीटर। तो सेकंड रीडिंग हमारी वर्नियर स्केल से कितनी आई, seven into zero point one millimetre equal to zero point seven millimetre. तो इस प्रकार से हमारे पास पहली रीडिंग आई है ग्यारह मिलीमीटर और दूसरी रीडिंग आई है जीरो दशमलव सात मिलीमीटर। तो फाइनल रीडिंग क्या होगी, दोनों वैल्यूज को हम पुट कर देंगे इस फॉर्मूले में। तो पहली रीडिंग ग्यारह मिलीमीटर प्लस दूसरी रीडिंग जीरो दशमलव सात मिलीमीटर, तो फाइनल रीडिंग क्या हुई ग्यारह पॉइंट सेवन मिलीमीटर। तो इस ऑब्जेक्ट की जो विड्थ है वो है ग्यारह पॉइंट सेवन मिलीमीटर। तो इस प्रकार हम वर्नियर स्केल के ऊपर रीडिंग को रीड करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।